आप देख रहे हैं serialsiyapaa. अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से इसे सब्सक्राइब कीजिए। स्टार प्लस पर टेलीकास्ट होने वाले टीवी सीरियल yehrishtakyakehlatahai के अपकमिंग एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि Ruhi करने वाली है बड़ा कांड और लगाने वाली है Abhira पर सीधा इल्ज़ाम। दरअसल आप देखेंगे कि किस तरीके से यहाँ पर दादी सा से ले ली है Abhira ने जन्माष्टमी सेलिब्रेशन की तैयारी करने की खास परमिशन, जिसके बाद आप देखेंगे कि कैसे Abhira और अरमान बहुत ही ज़्यादा खुश नज़र आएंगे, क्योंकि इतनी बड़ी जिम्मेदारी जो मिली है। तो दूसरी तरफ जो Ruhi है वो काफ़ी ज़्यादा जल भुन जाएगी कि आखिर Kaveri ने Abhira पर इतना ज़्यादा भरोसा दिखा कैसे दिया। अपकमिंग एपिसोड में जहां सब कुछ ठीक जा रहा होगा, हंसी खुशी सारा जश्न मन रहा होगा, तभी Ruhi कुछ ऐसी हरकत कर देगी जिसके बाद दादी सा का गुस्सा एक बार फिर से Abhira पर फूटने वाला है। दरअसल अपकमिंग एपिसोड में जब सारा सेलिब्रेशन हो जाएगा और बाल Gopal की आरती करने की बारी आएगी, तब Abhira से पहले Ruhi जाएगी और बाल Gopal की ड्रेस को देख कर के ड्रामा करेगी और कहेगी, हे भगवान, किसने बाल Gopal की ड्रेस को फाड़ दिया? ये देखिए दादी सा, ये तो बहुत बड़ा अपशगुन है। ये सारी लापरवाही देखकर एक बार फिर से Abhira के ऊपर लगने वाले हैं इल्ज़ाम। Abhira के ऊपर दादी सा होने वाली है गुस्सा और वो कहने वाली है यही बात कि आखिर तुम लड़की कोई काम अच्छे से क्यों नहीं कर सकती। Abhira यहाँ पर अपनी जस्टिफिकेशन, क्लैरिफिकेशन देने की कोशिश करेगी, लेकिन हर बार की तरह दादी सा उसकी एक नहीं सुनेंगी और उससे डांटती हुई नजर आएंगी और कहेंगे कि हमें तो पहले से ही पता था कि तुम अभी किसी भी जिम्मेदारी के लायक नहीं हो, लेकिन हम ही बेवकूफ़ थे जो हमने तुम्हें अपना समझ कर, भरोसेमंद समझ कर इतनी बड़ी जिम्मेदारी दे दी। अब ये बताओ, इन सब के बाद अब हमारे लड्डू Gopal क्या पहनेंगे? तभी यहाँ पर Abhira को डिग्रेड करने के लिए, अरमान के सामने हीरो बनने के लिए Ruhi देती है एक नया आइडिया। वो कहती है कि हम जो उस दिन कपड़े खरीद कर लाए थे उसमें से बाल Gopal की ड्रेस पहना देते हैं। जैसे ही Abhira लेने जाने वाली होती है नई ड्रेस, दादी सा उसे रोक लेती हैं और कहती हैं कि रुक जाओ लड़की, तुम नहीं, Ruhi तुम जाओ, तुम लेकर के आओ नई ड्रेस, क्योंकि ये तो जिस भी काम को छूती है वो ख़राब ही हो जाता है। अब आखिर कैसे Ruhi ऐसे ही Abhira कोई इंसल्ट करवा कर के Abhira को डिग्रेड करके अपनी औहदा बढ़ाने की कोशिश करेगी, यही सारे एपिसोड्स में आप देखेंगे। क्या होगा शो की कहानी में आगे आपको बताएंगे बहुत जल्द, लेकिन फिलहाल तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर कीजिए।